सद्द सार मुंडन संखार या मुंडन संशकार अक्सार आपने सुना होगा अरे हमें तो उसने मूड लिया या बजार में दुकांदार किछी ग्रहा को मूड लेता है या अपस में जब दुकांदार बात करते हैं तो कहते हैं कि मैंने उस ग्रहा को अच्छी तरह से मूड लिया यहां जो मूडने का मतलब है उत्रूपती बाला जी के अंदर जो मूडन होता है जहां बाल कटाते हैं सभी तीर्थी यात्री वो मूडन या जो बच्चे के बाल संसकार का या जो बाल संखार का होता है मूडन संसकार का उसमें जो बाल कटाते हैं उन सभी मूडनों का मतलब एक ही है आपके सर के सभी बाल अगर काड़ दिये जाए तो उसको मुंडन बोलते हैं और इस कारे को मुंडन संखार बोला जाता था पाली भसा के अंदर मुंडन जो सब्द है या मुंडा या मुंडी या मुंडे या मुणिया पूर्णिमा जो अभी असारी पूर्णिमा होती है भारत के अंदर, आसार के महिने में, यानि असार के महिने में जो पूर्णिमा सी आती है, पूरन चंद आता है, उसको मुडिया पूर्णिमा भी कहते हैं, यानि के मुडिया पूर्णिमा का मतलब है कि उस दिन बहुत सारे जो लोग हैं वो चीवर लेते हैं, भिक्षू बनते हैं, सामनेर बनते हैं और उनके सर मुंडाए जाते हैं, ये परंपरा बुद्ध समय के बाद बहुत तेजी से बड़ी और विक्सित हुई, क्योंकि जितने भी बुद्ध के सामनेर थे या सावक थे या भिक्षू थे या भिक्षू थे उनका नियम था कि उन्हें मुंडन कराना पड़ेगा तभी वो भिक्कु संग में सामिल होते थे ये भिक्कु संग का नियम था मुंडन इसलिए कराते थे ताकि विपस्टना करते समय बाल उनको परिशान ना करें और वो गहरी विपसना साधना से अच्छी तरह से सीख जाएं इसलिए उस समय के जितने भी मुंडन के लोग थे या मुंडा लोग थे या जो मुंडे लोग थे मुंडी थे या मुडिया थे या मंडू थे या मैडे थे वो सारे के सारे उस समय के बुद्धिष्ट लोग है ये बुलकुल किलियर्सी और बुलकुल इसपष्ट बात है क्योंकि मुंडेती का मतलब है मुंडन कराता है या मुंडन करता है यानि कि बालों को शेव करता है गंजा होता है सफाचट होता है ये मुंडेती का मतलब पाली के अंदर होता है मुंडत जो होता है मुंडत का मतलब है मुंडन कराने का भाव यानि अगर हम ये कहें कि कोई मुंडत है तो उसका मतलब उसकी एक्षा है उसका भाव है कि वो मुंडन कराना चाहता है भिक्कु बनना चाहता है मुंडा है या विरसा मुंडा आपने बहुत फेमस नाम सुना होगा विरसा मुंडा हमारे बहुत महापुरुस रहे हैं जो 36 गड़ के अंदर और इधर जो पूरवी उत्तरप्रदेश भारत है वहाँ पे वो उन्होंने बहुत जादा लोगों को समझाया और लोगों को जन ज इसलिए विरसा मुंडा का मतलब समझिए वीररस का मुंडा नहीं है इसका मतलब इसका मतलब है जो वीरस मुंडा यानि पुराने समय में जिसने अपने सारे रस छोड़ दिये हैं वीतरस हो गया है वीतरस का मतलब है कि अब वो भिकु हो गया है या भिकुनी हो गई है और जिसने अपने बाल मुर ली हैं, कटा ली हैं, इसलिए उसको विर्सा मुंडा बोलते हैं, यानि वीत रस मुंडा बोलते हैं, तो यह हमारे महापुर्सों के जो नाम हैं सारे, जो मुंड से या मुंडा से, या जो अभी आपने देखा होगा, के एक मुंडे बहुत चर्चित नाम रहा महाराष्ट के अंदर तो जितने मुंडे मुंडा और इसी मुंडा से अंगरे जोने गुंडा एक्ट बनाया गुंडा कोई शद नहीं है कहीं भी मगर मुंडा को वो गुंडा बोलते थे इसनिए वो गुंड़ा एक्ट बना जो आज भी गुंड़ा एक्ट के नाम से फेमस है धन्यवाद सकार है बना म्हीं घज़ा एक अन्यवाद खीया एक्ट नाम से बन्यवाद अब्यास बहें ग कर दो